हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं UP DElEd first semester, UP DElEd आपका जो भी second semester, UP DElEd third semester और जो भी ऐसे साथी हैं जो बैक साथी हैं जो फोर्थ सेमेस्टर में, यानी कि किसी भी सेमेस्टर में हैं और अगर आप सीटेट का फॉर्म भरने के लिए चिंतित हैं कि क्या हमें फॉर्म भरना चाहिए नहीं भरना चाहिए, कौन से ऐसे छात्र जो हैं जो सीटेट का फॉर्म भर सकते हैं या कौन से ऐसे छात्र हैं जो इसके लिए अभी थोड़ा सा रुक जाएं, तो पूरी स्ट्रेटजी पूरा प्लान आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आपको फॉर्म भरना है या नहीं भरना है। अगर हम भरते हैं, अगर हम पास हो जाते हैं, क्वालिफाई हो जाते हैं, तो क्या हमारा सीटेट वैलिड होगा या नहीं। हमारे जो सेमेस्टर एग्ज़ाम हुए हैं अभी फर्स्ट सेमेस्टर का और थर्ड सेमेस्टर का, तो उनका परिणाम कब तक आ सकता है और साथ के साथ हम लोग तैयारी कैसे करें, सेमेस्टर एग्ज़ाम आपके कब तक होंगे, सेमेस्टर एग्ज़ाम की तैयारी आपको कैसे करनी है, तो विधिवत जानकारी आपको आज के इस वीडियो में मिलने वाली है। देखिए, सीटेट का फॉर्म भरें या नहीं, ये सवाल उन छात्रों के लिए है जिन्होंने अभी फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया है या जिन्होंने थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया है और अभी तक सीटेट का फॉर्म नहीं भरा है। तो ये लोग परेशान हैं, क्या हमें फॉर्म भर लेना चाहिए। देखिए, आपका फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो गया है, थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो गया है, अभी आपके पास पर्याप्त समय है। आप लोगों ने देखा होगा कि सीटेट के एग्ज़ाम की जो डेट है वो आपकी पंद्रह दिसंबर रखी गई है, तो दोनों ही सेमेस्टर के छात्रों को सीटेट का फॉर्म भरना चाहिए। अगर हम इनके वैलिड रहने की बात करें तो दोनों का ही वैलिड होगा। अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपका वैलिड होगा, यानी कि अगर आप चारों सेमेस्टर पास करने के बाद इसी सी टेट से अगर आप अपनी शिक्षक भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसी क्वालिफाइंग मार्क्स के साथ आवेदन कर सकते हैं। तो जो भी छात्र ऐसे हैं जो भरना चाहते हैं वो लोग भर सकते हैं, क्योंकि देखिए सेमेस्टर एग्ज़ाम में अभी आपकी देरी होगी, आपका सीटेट का एग्ज़ाम पहले हो जाएगा, सेमेस्टर का एग्ज़ाम आपका बाद में होगा जाके, वो जनवरी से पहले नहीं होना है, जनवरी जनवरी लास्ट में या फरवरी तक भी जा सकता है, है ना। तो इसलिए आप लोग भ्रमित मत होइए। तो दोनों ही सेमेस्टर के छात्रों को ये फॉर्म भरना चाहिए। आपके रिजल्ट की अगर बात करें तो आपका रिजल्ट जो है वो आपका अक्टूबर में आएगा। अक्टूबर से पहले किसी भी तरीके की संभावना नहीं है। जो सेमेस्टर एग्जाम का रिजल्ट है वो अक्टूबर में ही आएगा, अक्टूबर के लास्ट तक भी जा सकता है या अक्टूबर के पंद्रह अक्टूबर के आसपास आ सकता है। तैयारी कैसे करना, तैयारी करने के लिए आपको क्या करना है, एक तो प्रीवियस ईयर लगाना है। आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, बहुत सारे चैनल पर बहुत सारी मैराथन्स आपको मिल जाएंगी, डेडिकेटेड आपको वीडियो मिल जाएंगे, सब्जेक्ट वाइज वीडियो मिल जाएंगे, तो आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हैं। बाकी बहुत सारी प्रकाशन की पुस्तकें भी आती हैं, प्रीवियस ईयर भी आप लोग ले सकते हैं। तो अगर उसके लिए आप लोग सजेस्ट करेंगे तो उसके लिए हम एक प्रॉपर वीडियो बना देंगे आपको कहाँ से कौन से चैनल से क्या क्या आपको पढ़ना है। सेमेस्टर एग्जाम की बात करें तो उसके लिए विषय में मैंने आपको बता ही दिया है, जनवरी से पहले आपका किसी भी सूरत में सेमेस्टर एग्जाम नहीं होने वाला है, आपका लेट ही हो सकता है।
बाकी सेमेस्टर एग्ज़ाम जो लोग अभी सेकंड सेमेस्टर में हैं और जो लोग फोर्थ सेमेस्टर में आ गए हैं तो इनको तैयारी कैसे करनी है आप लोग देख लीजिएगा। अब देखिए सी टेट की जो एग्ज़ाम डेट है वो अब आपकी कब की गई है, 15 दिसंबर 2024 कर दी गई है। पहले आपका ये एग्ज़ाम जो है वो आपका 1 दिसंबर को होना था, तो इसलिए जो लोग आवेदन कर रहे हैं उनको थोड़ा सा समय 15 दिन का और मिल गया। बाकी जो लोग सी टेट के नोट्स या डी एल एड के नोट्स, हार्ड कॉपी नोट्स अगर घर मंगवाना चाहते हैं बाई पोस्ट, तो आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करके अपने नोट्स की बुकिंग करवा सकते हैं। 5 से 7 दिन में नोट्स आपके एड्रेस पर पहुंच जाएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। पुनः आपसे भेंट होगी किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। बने रहिए चैनल के साथ। Thanks for watching. जय हिंद।